Krishna Krishna Mukunda Janardhana Krishna Govinda Narayana Hare.
Hello friends, welcome back to our channel. दोस्तों, आज मैं आपके लेकर आई हूँ छठी स्पेशल कढ़ी की रेसिपी, जो कि बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। भगवान का भोग लगने के बाद और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है यह। या एकदम रुई जैसी सॉफ्ट मुलायम कढ़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और जाते ही इसके पकौड़े मुंह में बिल्कुल घुल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये नर्म मुलायम रुई जैसी कढ़ी की पकौड़े वाली रेसिपी। सबसे पहले हमें कढ़ी का घोल बना के तैयार करना है। उसके लिए मैंने डेढ़ कप खट्टा दही लिया है, एक तिहाई कप बेसन लिया है। खट्टी दही जितनी होगी हमारी कढ़ी उतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप में एक तिहाई कप बेसन लिया है। अगर आप एक कप दही ले रहे हैं तो उसमें एक चौथाई कप बेसन डालेंगे। अभी इसमें हमें पानी को ऐड करना है, तो हम इसमें चार कप पानी डालेंगे, मतलब डेढ़ कप दही एक तिहाई कप बेसन में हमें चार कप पानी डालना है। ये परफेक्ट मेज़रमेंट है एक अच्छी कढ़ी बनाने का, तो इतना ही आप डालिए। तो इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो मथानी से इसको मथ भी सकते हैं। मैंने विस्क कर लिया है इसको। अभी मैंने एक पिंच इसमें लाल मिर्ची डाला है। मिर्ची की मात्रा को आप और ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच के करीब मैंने नमक डाला है और हल्दी डाला है। इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। नमक की मात्रा को अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को हमें अच्छा घोल तैयार कर लेना है और साइड में रख देंगे। अभी मैंने गैस पे कढ़ाई रखी। कढ़ाई में मैंने डेढ़ चम्मच के करीब देसी घी डाला है। आप चाहें तो ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। उसमें जीरा डाला है मैंने, उसमें सौंफ डाला है, उसमें राई डाली हुई है, उसमें साबुत धनिया डाला हुआ है और मैंने साथ में इसमें अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट डाला हुआ है। मैं पूजा के लिए बना रही हूँ, इसमें लहसुन प्याज का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आप लहसुन प्याज वाला बना रहे हैं, वैसे बना रहे हैं, तो इसमें लहसुन और प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी टेस्ट और चॉइस पे डिपेंड करता है। इसको हल्का हम ब्राउन होने देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे करी पत्ता। करी पत्ते से कढ़ी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। कढ़ी में करी पत्ता, तो इसका यूज़ ज़रूर करें। अभी हम फ्लेम को हाई रखेंगे और जो मैंने गोल साइड में बना के तैयार किया हुआ वो इसके अंदर हम डाल देंगे और इसको लगातार हाई फ्लेम पर तब तक चलाएंगे जब तक कि इसमें बॉयल नहीं आ जाता है। जब बॉयल आ जाएगा तो इसको हम धीमा करके पकने देंगे। तो यहाँ पर बॉयल आ चुका है। अभी गैस फ्लेम को लो करके इसको करीब आधा घंटा हमें पकाना है। तब तक अभी हम पकौड़ियों के लिए बेसन की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने आधा आधा कप के करीब करके एक कप के करीब यहाँ पे बेसन ले लिया है। बेसन को हम छान लेंगे क्योंकि बेसन में बहुत सारी गुठलियाँ पड़ जाती हैं। अभी थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक इसका मिक्स तैयार कर लेंगे पकौड़ियों के लिए। पानी को हमें इकट्ठा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है इस तरीके से।
और इसको पाँच से सात मिनट लगातार चलाते हुए मिक्स करना है हमें। चलाते चलाते इसका कलर थोड़ा वाइटिश हो जाता है। जितना ज़्यादा आप फेंटेंगे बेसन के मिक्स को, उतनी ही आपकी सॉफ्ट, टेस्टी और फूली फूली पकौड़ियाँ बनके तैयार होंगी। इसमें सोडे वगैरह का बिल्कुल यूज़ ना करें आप, कोई खट्टा भी ना डालें, ये फेंटने से ही काफ़ी फ्लफ़ी बन जाती हैं। तो ये देखिए इसका कलर कुछ वाइट हो गया है। अभी मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, हल्दी डाल रही हूँ, थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और इसमें मैं अजवाइन क्रश करके डाल रही हूँ और इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ती मैंने इसके अंदर डाल दिया है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। गैस पे हमने एक कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया है। तेल को मैंने गरम कर लिया है लो टू मीडियम फ्लेम पर। बेसन डाल के चेक कर लिया है, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं इसकी पकौड़ियों को बना लूँगी। पकौड़ियाँ छोटी-छोटी ही बनानी है हमें, क्योंकि ये तेल में जब गर्म होती हैं तो बड़ी-बड़ी फूल जाती हैं। मैंने कोई भी सोडा या खट्टे का यूज़ नहीं किया है, तब भी हमारी पकौड़ियाँ बहुत ही अच्छी गोल-गोल बड़ी-बड़ी बनेंगी और ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी और बहुत ही कम तेल एब्जॉर्ब करती हैं। तो जब जब भी आप कढ़ी बनाएं तो पकौड़ियों को कम से कम पाँच से सात मिनट जो उसका पकौड़ियों का डो तैयार कर रहे हैं उसको अच्छे से कम पानी डाल डाल के फेंटें। फेंटना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से हम इसको उलट पुलट कर लाइट ब्राउन होने तक अच्छे से इसको हम तल लेंगे। तो पकौड़ियाँ हमारी तल चुकी हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही कम तेल एब्जॉर्ब की हैं। अभी जो बचा हुआ बेसन है उसको भी मैं पकौड़ियाँ तल के तैयार कर लूँगी और सब तैयार तलने से इसको मैं साइड में सब रख लूँगी। अभी मैं जो कढ़ी का घोल तैयार की थी वो पक चुका है, लगभग पकते पकते आधा घंटा हो चुका है। गैस फ्लेम को हमें ऑफ कर देना है और तली हुई जो पकौड़ियाँ हैं वो इसके अंदर डाल देंगे। हमें गैस फ्लेम को बंद करके ही ये प्रोसेस करना है, क्योंकि जाते ही ये अंदर एकदम एब्जॉर्ब कर लेती हैं, बहुत ही सॉफ्ट हमारी कढ़ी की पकौड़ियाँ बन जाती हैं। तो गैस फ्लेम को हमें ऑन नहीं करना है, बस ऐसे ही इसको रखना है। दस मिनट में अच्छे से ये सब एब्जॉर्ब कर लेंगी। अभी इसका हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए मैंने यहाँ पर तड़का पैन ले लिया है, उसमें मैंने घी डाल दिया है। आप चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है, थोड़ी सी राई डाली हुई है, थोड़ा सा यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर हमें ले लेना है, थोड़ा सा इसमें हम साबुत लाल मिर्च डालेंगे। बस हमें गैस फ्लेम को ऑफ़ कर देना, बहुत ज़्यादा इसको नहीं जलाना है। और कढ़ी में हम तड़का मार देते हैं। तो ये देखिए हमारी कढ़ी बनके तैयार हो चुकी है। धनिया की पत्ती से इसको हम गार्निश कर लेते हैं। रुई जैसी सॉफ्ट पकौड़ियों वाली कढ़ी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। अपने कान्हा जी को इस कढ़ी का भोग लगाएं, खाने के साथ इसका भोग लगाएं। आप देख सकते हैं कितनी नर्म मुलायम कढ़ी की पकौड़ी हमारी बनके तैयार हुई है। रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल को एक लाइक they दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ एक नई रेसिपी में। तब तक के लिए till then take care, bye bye friends, thanks for watching.